Hello traders and welcome to the studio members. HDFC Bank, ICICI Bank and Escorts, ये तीन स्टॉक आज हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में शेयर किए थे, जिसमें से HDFC bank को हमने ट्रेड किया। किस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग ट्रेड किया, entry, stop loss and target point, इन तीनों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। पहले देखिए <clears throat> इसको जब हम बैक कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पर हमको एक सपोर्ट एरिया मिला और स्ट्रेच यहाँ पर करते हैं, यहाँ पर भी सपोर्ट एरिया इस लाइन को और स्ट्रेच कर देंगे तो देखिए आगे चल कर के तीन बार प्राइस ने सेम लेवल पर रिएक्ट किया है, वो भी सेम डायरेक्शन मतलब डाउन साइड की तरफ। यहाँ पर देखिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया, यहाँ से नीचे की तरफ और यहाँ से फिर अप साइड की तरफ चला गया। और वापस से जब देखिए प्राइस ने एक हाई लगा के फिर से लो लगाया, तब से हमारे रेंज के नीचे ही ये ट्रेड करा है। यहाँ पर इसके एक दिन पहले भी गिरा है और आज भी प्राइस हमको सेम लेवल पर मिला, उसी लेवल से प्राइस वापस से गिर गया जिस लेवल से ये कल के दिन गिरा था। देखिए जूम करेंगे इसको, देखिए वही लेवल है जहाँ से प्राइस ने कल एक हाई लगाया और हाई लगाने के बाद गिर गया, ये यहाँ से गिरा और आज भी प्राइस हमारा एग्जैक्ट उसी लेवल से डाउनफॉल इसने दिखाया। तो सेम इसी जगह से जब प्राइस आया तो यहाँ पर हमने अपने ग्रुप में कॉल दे दी थी कि HDFC bank का ट्रेड है, हालांकि ये रिस्की ट्रेड है बट हम लोग शॉर्ट साइड की तरफ इसको देख सकते हैं और शॉर्ट साइड की तरफ हम इसको ट्रेड करेंगे। Falling Rose पैटर्न आपको याद होगा, हमने आपको बताया था, जिसमें वॉल्यूम्स डाउन साइड की तरफ गिरते हैं और प्राइस अप साइड की तरफ जाता है। जो थर्ड कैंडल के हाइज लोज होते हैं वो बहुत अच्छे लेवल रिएक्शंस का काम करते हैं। आगे चल कर के हम लोग वीडियो में समझेंगे कि किस तरह से हमने Falling Rose पैटर्न के अकॉर्डिंग आज के HDFC bank को मार्क करके शेयर किया और आज ही किस तरह से हमने HDFC bank को ट्रेड किया। एक एक चीज़ इसकी देखेंगे। <clears throat> वापस से लोअर टाइम फ्रेम पर चलेंगे। देखिए वही पैटर्न है जहां पर हमारी Falling Rose कैंडल्स ने अपना हाई लगाया था। एक्चुअली यही हाई हमारा एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पॉइंट बनता है। ट्रेड बुक ओपन करते हैं। ट्रेड बुक में सबसे पहले हम लोग अपनी ऑर्डर बुक देखेंगे। ऑर्डर बुक में देखिए आप ओवरऑल जो हमारी क्वांटिटीज़ हैं एक हज़ार नब्बे क्वांटिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। एंट्री चौदह सौ छप्पन रुपये, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। एंट्री हमारी थी चौदह सौ छप्पन रुपये पचपन पैसे की। स्टॉप लॉस हमने जो इसके अंदर लगाया था अपना one four five nine point three zero का एग्जैक्ट स्टॉप लॉस था। प्रॉफिट जो बुक के वन फोर फोर थ्री पर प्रॉफिट्स बुक लेते। पोजीशन बुक ओपन करेंगे। पोजीशन बुक में आप देखिए one four double six zero, चौदह हज़ार छः सौ साठ रुपये पचास पैसे का प्रॉफिट। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। चौदह हज़ार छः सौ साठ रुपये पचास पैसे का ओवरऑल प्रॉफिट और एक डिसेंट सा प्रॉफिट है जो कि आज हमको HDFC bank के थ्रू अचीव हुआ। देखिए मार्केट और भी नीचे गई है। तीन स्टॉक्स थे, तीन में से हमने HDFC bank को ही सिर्फ, क्योंकि तीनों स्टॉक्स में से सिर्फ HDFC bank ने कंफर्मेशन दी, शॉर्ट साइड की तरफ देख रहे थे एंड शॉर्ट साइड की तरफ हमें सिर्फ HDFC bank ने कंफर्मेशन दी, बाकी ICICI bank और एच आर मोटर दोनों अप साइड की तरफ निकल गए। अभी उन दोनों स्टॉक्स को भी देखेंगे एंड HDFC bank को किस तरह से हमने ट्रेड किया, अभी जैसा हमने बताया किस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग हमने HDFC bank को ट्रेड किया। सो thanks and start करते हैं आज के वीडियो। मॉर्निंग से अपने किसी काम में हम काफ़ी ज़्यादा बिजी थे, जिस वजह से ये वीडियो हम रिकॉर्ड ही नहीं कर पाए थे। सो, अभी देखिए जो टाइम हो रहा है अपना आठ बजकर छियालीस मिनट इसको रिफ्रेश कर लेते हैं। आठ बजकर छियालीस मिनट का टाइम हो रहा है, लगभग नौ बजने वाले हैं शाम के। सो वापस चलते हैं स्टॉक के ऊपर। देखिए, काफ़ी दिन पहले हमने एक सिस्टम आपको बताया था Falling Rose नाम से। Falling Rose का एक छोटा सा क्विक व्यू हम यहाँ पर दे देते हैं कि Falling Rose के अकॉर्डिंग होता है क्या और Falling Rose के थ्रू हम ट्रेड ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Falling Rose नाम से हम हेडिंग डाल देंगे और उसके आगे वीडियो का लिंक रख देंगे। क्लिक करके ज़रूर से ज़रूर इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें Falling Rose को डीप में एनालाइज हमने वहाँ पर किया और Falling Rose को काफ़ी अच्छे से समझाया है कि कैसे वहाँ पर हम एंट्री, स्टॉप लॉस, टारगेट वगैरह लगाते हैं। एक एक चीज़ है, समझने की कोशिश कीजिएगा, इसको वीडियो को देखिएगा और कैसे हमने वहाँ पर Falling Rose का यूज़ किया है दोनों ही वीडियोज़ में, इस चीज़ को थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा, बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी आपको। ओके, देखिए Falling Rose में बेसिकली होता क्या है कि हम लोग तीन पैटर्न्स को लेते हैं, मतलब कि तीन कैंडल्स का ये ग्रुप होता है। बेसिकली यहाँ पर volume का हम ज़्यादा यूज़ करते हैं कि एक ये बड़ी सी volume आ गई, इसके बाद में छोटी volume आ गई और फिर से उससे कम volume आ गई, मतलब कि गिरते हुए क्रम में तीन वॉल्यूम्स बनी है हमारी, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड। अच्छा, यहीं पर हम लोग प्राइस को देखते हैं। प्राइस के पैटर्न्स किसी भी तरह के हो सकते हैं कि लाइक प्राइस हमारा नीचे गिरते हुए क्रम में भी हो सकता है, इसका जस्ट अपोजिट कर देंगे तो प्राइस हमारा ऊपर भी जाते हुए के क्रम में हो सकता है, मतलब अप ट्रेंड में भी हो सकता है। तो प्राइस जब भी हमारा अप ट्रेंड में या डाउन ट्रेंड में, किसी भी ट्रेंड में होता है, हमारे लिए सिंपली मायने रखती हैं इन कैंडल्स के हाइज और लोज। इस पूरे पैटर्न्स में जिस तरह से फॉर्मेशंस फॉर्म होती हैं, हमारे लिए हाई और लो इंपॉर्टेंट होता है। किस केस में हम लोग सेकंड एंड थर्ड कैंडल्स के इंपॉर्टेंस लेते हैं, ये भी वीडियो जब आप देखोगे तो आपको सिंपली समझ में आ जाएगा। बेसिकली आज के लिए हमारी जो इंपॉर्टेंट एरिया था, ये इंपॉर्टेंट जो लाइन थी, वो ये वाली लाइन थी। HDFC बैंक हमको हमारे इस वाले लेवल पर मिला, हमने ट्रेड किया इसके अंदर शॉर्ट साइड की तरफ। अब देखिए सिंपली HDFC बैंक के अंदर, अच्छा स्टॉप लॉस एंट्री वगैरह तो आपने देख लिया, मार्किंग्स को हम कर देते हैं डिलीट, ताकि डे टाइम फ्रेम की मार्किंग आपको इजीली समझ में आ जाए। वापस से डे टाइम फ्रेम पर आप जाओगे, डे टाइम फ्रेम पर ये तीन कैंडल्स आपको दिख रहे होंगे, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। सिंपली अभी कुछ ना करते हुए अगर हम लोग इस एक कैंडल का हाई मार्क करें तो आप थोड़ा सा प्राइस को रीड करने की कोशिश करो। कैसे हम लोग रीड कर सकते हैं कि प्राइस ने यहाँ पर कुछ एक सपोर्ट जोन बनाया अपना, क्योंकि रीडिंग बहुत मस्ट है। धीरे धीरे करके जब आप सेम प्रोसेस को कंटिन्यू एक ही दिशा में फॉलो अप करते रहते हो तो कुछ ना कुछ चीज़ें आपको मार्केट सिखाती है। समय दो मार्केट को और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके ना सीखने की कोशिश करो, क्योंकि आप सीखोगे तो अच्छा प्रॉफिट बना पाओगे, एक कंसिस्टेंसी आएगी और प्रोफेशनली आप काम करने में थोड़ा बहुत सक्षम हो पाओगे। फ्री वीडियोस में देखते होगे आप लोग कि जो भी ट्रेड हम एग्जीक्यूट करते हैं उनके पीछे के क्या लॉजिक हैं, कैसे हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, ये सारी चीज़ें हम वन बाई वन बताते हैं। तो वीडियो में बहुत मेहनत लगती है बनाने में, बिकॉज देखिए नाइन, नौ बजे, नौ बज रहे हैं करीब और वीडियो हम ये बना रहे हैं। इसके बाद में फिर हम एडिट करेंगे, एडिट करने के बाद हम आप लोगों के साथ शेयर भी करेंगे, ताकि जैसे हमने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया आपको मालूम पड़े कि ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किस तरह से किया। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो ज़रूर से ज़रूर इसको लाइक कीजिएगा, नीचे एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं। देखिए HDFC बैंक है, अब अगर 1458 ये इंपॉर्टेंट एरिया है मेरा, तो हम लोग प्राइस को कैसे रीड कर सकते हैं कि देखिए प्राइस हमारा नीचे की तरफ इसने आने की एक बार कोशिश की थी, बट वापस से प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया, है ना। इसके बाद में जब ये कैंडल हमारी बनी, इसके तीन दिन के बाद अगेन प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आया और वापस इसने क्या किया ना, एक डोजी कैंडल फॉर्म कर, हमारे लेवल के नीचे ही ओपनिंग और लेवल के नीचे ही क्लोजिंग। इसके बाद में अगर प्राइस हमारा वीक है तो क्या करना चाहिए इसको, भाई इस कैंडल के नीचे ही निकल जाए अगर ये वीक है तो। बट प्राइस ने क्या किया है कि वापस प्राइस हमारा हमारे इस वाली लेवल के अंदर जाकर के ट्रेड एग्जीक्यूट करने लगा, मतलब कि फिर से प्राइस हमारा 1458 के अंदर चला गया और वहीं पर ट्रेड कर रहा है। 1458 के ऊपर प्राइस हमारा ट्रेड कर रहा है। और अगेन देखिए प्राइस जब हमारा नीचे की तरफ गिरा तो यहाँ पर पहली बार एक ब्लैक कैंडल बनी, है ना। जब ब्लैक कैंडल बनी तो प्राइस ने क्या किया, प्रीवियस जो सपोर्ट था जहां से प्राइस ने एक हाई लगाया, ये हाई कैसा लगा कि एक ये लो एरिया और यहां से देखिए एक हाई लग गया, मतलब कि ये एक लो पॉइंट और यहां पर हाई लग गया। क्लियर है? तो एक तो हमने सपोर्ट मार्क कर लिया और सेकेंड हम ये हाई मार्क कर लेंगे। और इंपॉर्टेंट प्राइस हमारा कौन सा है, 1458। यहां पर देखिए हमारा प्राइस गिरा, क्लोजिंग की 1458 के नीचे और प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया, यहां पर देखिए, है ना। और फिर से प्राइस हमारा उसी जगह पर आ गया। लेकिन जब प्राइस हमारा वापस से हमारे लेवल पर आ रहा है, तो कल हमने एक चीज़ आपको बताई थी, वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस किस तरह से अपने लेवल के पास हम लोग लेते हैं। कल एक शॉर्ट वीडियो भी हमने बनाया था इसके ऊपर। वॉल्यूम्स को ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, प्राइस तो बेशक हमारा हमारे रेजिस्टेंस लेवल तक पहुंच रहा है, बट इसके अंदर की वॉल्यूम्स कम हो रही हैं। वॉल्यूम्स यहाँ पर देखिएगा कितनी क्या बन रही हैं। थर्टी सितंबर की volume 7.89 मिलियन, इसके बाद 5.77 मिलियन और फोर्थ की volume 7.69 मिलियन। समझ रहे हैं, वॉल्यूम्स लगातार कम हो रही हैं और वॉल्यूम्स कम होने के साथ साथ प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है, मतलब रेजिस्टेंस लेवल के पास में जा रहा है। इससे कि रेजिस्टेंस के कंफर्मेशन हमको समझ में आ रहे हैं कि प्राइस ने रेजिस्टेंस के कंफर्मेशन किए। ओके, प्राइस ने जैसे ही देखिए यहाँ पर ये वाली volume फॉर्म की, अगले ही दिन मार्केट वहां से नीचे की तरफ गिर गई और फिर से प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया। और आज प्राइस हमको उसी जगह पर मिला है जहां से कल के दिन भी मार्केट गिरी है, उसके पहले प्राइस सेम लेवल से गिरा है। और इसके पहले भी हमने आपको दिखा दिया कि कैसे मार्केट ने यहाँ पर अपना एक रेजिस्टेंस फॉर्म किया और लगातार यहाँ से नीचे की तरफ गिर रही। किसी भी स्टॉक हमें ट्रेड करना है तो ऐसा थोड़ी ना है कि आंख बंद करके जो भी स्टॉक मेरे सामने पड़ा हमने ट्रेड कर दिया। सिंपली हमें देखना होगा कि डे टाइम फ्रेम पर वहाँ पर क्या हरकत चल रही है, इवन लोअर टाइम फ्रेम पर भी वहाँ पर क्या हरकत चल रही है। अब हमें मालूम है कि लोअर टाइम फ्रेम पर ये एरिया मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है।
पास्ट में भी देखो आप कि प्राइस जब गिरा है तो इसी लेवल से गिरा है। और फिर से देखिए आज के trading सेशन में वापस से प्राइस हमको इसी जगह पर मिल गया। अब लोअर टाइम फ्रेम पर हमने क्या किया, सिंपली एक कंफर्मेशन यहाँ पर ली मदर कैंडल के ब्रेकआउट पर। ग्रुप में हमने साफ साफ लिख दिया था कि ट्रेड थोड़ा सा रिस्की है, बट फिर भी हम यहाँ पर रिस्क ले सकते हैं, यानी कि ये ट्रेड हम एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो सिंपली ये जो ग्रीन वाली कैंडल आप देख रहे हो, इसके नीचे जैसे ही प्राइस निकला हमने चौदह सौ छप्पन रुपये पचपन पैसे पर सारी क्वांटिटीज लगा दी और इसके ऊपर ही अपना स्टॉप लॉस रख दिया। और टारगेट पॉइंट्स जो हमने रखे थे प्रीवियस डे का जस्ट लो पॉइंट हमने अपना टारगेट रखा था कि इसके पास में अगर प्राइस हमारा आता है तो यहाँ से हम निकल जाएंगे, बट फिर भी प्राइस यहाँ तक आया नहीं, तो सिंपली जो हम यहाँ से निकले हैं इस वाले एरिया पर हम यहाँ से बाहर निकल गए थे, कहीं, अ, इसके आसपास में बाहर निकल गए थे, है ना, वापस जब प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरने लगा था। तो ओवरऑल ये अपना trading का सेटअप था। Entry, stop loss, target, day time frame की रीडिंग, सारी चीज़ें हमने आपको बताई हैं, है ना। धीरे धीरे करके अगर वीडियो एक बार में समझ में नहीं आया तो दोबारा प्ले करिए, दोबारा प्ले करके देखिए। और जिस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में हम लिंक डालेंगे उस वीडियो पर, अ, जा करके वहाँ से वो वीडियो देखिएगा, एक एक चीज़ आपको समझ में आएगी। Thanks and I hope कि काफ़ी सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। और फिर से हम बोल रहे हैं कि प्राइजेस को without any type of indicator read करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि इंडिकेटर्स लैगिंग होंगे, हमेशा वो प्राइस को फॉलो अप करते हुए चलेंगे, जहाँ जहाँ प्राइस चलेगा वहाँ वहाँ वो इंडिकेटर चलेगा। तो इसीलिए इंडिकेटर से थोड़ा सा फोकस हटा करके थोड़ा सा price action पर आइए, आप ज़्यादा कंफर्मेशन और ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ काम कर पाओगे और ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाओगे। रही बात प्रॉफिट की, तो प्रॉफिटेबल आप हो जाओगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है। Thanks and we will meet again.